Class second, good morning. आज हम पढ़ेंगे चैप्टर फोर्टीन और चैप्टर फोर्टीन है हमारा डे Time and Direction, ठीक है, अर्थात समय और दिशा। आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे। देखो यहाँ पर क्या लिखा है, ड्रॉ टू क्लॉक्स। यहाँ पर दो क्लॉक्स बनाना है। मैंने यहाँ पर एक बना दी है, आपको यहाँ पर एक बनानी है। Make the dials and draw the hands, ठीक है, मतलब इसके अंदर जो सुइयां हैं, ठीक है, बड़ी और छोटी, वो आपको बनानी है। So on them timing when you get up in the morning and the time when you go to bed. अब इस घड़ी में जो हमने डायल्स बनानी है, इसमें हमें क्या बताना है, एक तो when, when I get up, कि कब उठते हो। जैसे आप सात बजे उठते हो तो आप डायल में सात बजा दो, ठीक है, घड़ी में सात बजानी है आपको। और जैसे यहाँ पर देखो when I go to bed, नौ बजे सोने जाते हो तो यहाँ पर अपन ने नौ बजे का समय दर्शा दिया है, ठीक है। तो इसी तरह से यदि आप सात बजे उठते हो तो सात बजे का जो वॉच है, ठीक है, घड़ी, वो आपको बनानी है और उसमें कितनी बजानी है आपको, सात बजानी है, ठीक है। अब देखो Time, समय। Sun helps us to know the time, कि जो सूर्य है वो हमारी समय बताने में सहायता करता है या समय जानने में हमारी सहायता करता है। देखो जब सूर्य उदय होता है और एकदम आपके सर के ऊपर आता है, तब आप आसानी से Time बता सकते हो कि दिन के बारह बज गई है, ठीक है। When the sun rises it is morning, कि जब सूर्य उदय होता है, ठीक है, तब आप बता सकते हो कि सुबह हो गई है, ठीक है। तो सन से मालूम पड़ रहा है ना कि सन उग गया, तो इसका मतलब क्या हो गई, सुबह हो गई। It is time to go to school, अब सुबह हो गई है और सुबह का समय क्या है, तैयार होकर स्कूल जाने का, ठीक है। We return from school in the afternoon, और हम स्कूल से घर कब आते हैं, आफ्टरनून में, अर्थात दोपहर में। When the sun sets, when the sun sets, इसका मतलब कि जब सन छिप जाता है, ठीक है, तब क्या होती है, इवनिंग, तब क्या होती है, शाम होती है। तो बात समझ में आई कि जब सूर्य उदय होता है, जब सूर्य उगता है तो क्या होती है, मॉर्निंग। और जब हम स्कूल से घर पर वापस आते हैं तब क्या होती है, दोपहर होती है। और जब सूर्य छुपता है, ठीक है, या छिप जाता है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, evening. When go to play in the evening, और हम लोग शाम को कहाँ जाते हैं, खेलने के लिए जाते हैं।
When the moon shines it is night. और जब आपका जो चंद्रमा है, मून है, जब एकदम चमकता है तो इसका मतलब क्या होगी? रात हो गई। ठीक है, it is night. It is time to go bed and end the day. और जब मून निकल जाता है तो वो टाइम क्या होता है? हमारे सोने का। और इसका मतलब हमारे पूरे दिन का क्या हो गया है? एंड हो गया है। ठीक है, हमारा जो पूरा एक दिन है वो क्या हो गया? समाप्त हो गया है। ठीक है, यहाँ पे देखो सुबह ये बॉय जो है वो उठ रहा है, तो मॉर्निंग, आफ्टरनून, स्कूल से आया आप घर पे, दोपहर, ठीक है, फिर ये नाइट सो गए। देखो यहाँ पर एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं? सिक्सटी सेकंड। मतलब घड़ी की सबसे छोटी यूनिट कौन सी हुई? सेकंड। तो जब आपकी मिनट वाली सुई, ठीक है, अब यहाँ पे देखो ये क्या है? मिनट की सुई है, तो ये मिनट, ठीक है, जब एक यूँ बढ़ जाएगा, एक बढ़ेगा, ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ? इधर देखिए यहाँ पर ये one two three four five, तो ये इधर से जब ये, ये वाली सुई, बड़ी वाली सुई इधर से जब इधर आएगी, कहाँ से? इधर से इधर आएगी, तो क्या हो जाएगा? एक मिनट। ठीक है, अब ये एक मिनट कब होगा? जब आपकी सेकंड वाली जो सुई है, ठीक है, जो हमेशा चलती रहती है, टिक टिक करती रहती है, वो पूरा एक राउंड लेकर आएगी। तो मान लो कि ये सिक्सटी वाली सेकंड, सेकंड वाली सुई यहाँ पर थी और घूमते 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 यहाँ पर आ जाएगी, तो कितना हो जाएगा? एक मिनट हो जाएगा। तो इसका मतलब कितना समय ले रही है वो? सिक्सटी सेकंड का समय ले रही है। ठीक है, अब एक आवर में कितने मिनट्स होते हैं? अब ये देखो, ये किसकी सुई है? आर की। ठीक है, अब ये जो आपके आवर वाली जो आर वाली जो हैंड है, जो सुई है, अगर दस पे जाएगी तो क्या हो जाएगा? एक घंटे का समय है ना, तो दस बज जाएगी। तो दस कब बजेगी? जब ये मिनट वाली सुई पूरा घूमकर वापस से यहाँ पर आ जाएगी। तो ये वाली मिनट वाली जो सुई पूरा घूम के जब यहाँ पर आ जाएगी तो कितना बज जाएगा? टाइम हो जाएगा दस बज जाएगी। तो मिनट वाली सुई जब 60 मिनट हो जाएगा तो ये पूरा 60 हो गया ना, देखो पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, पैंतालीस, पचास, पचपन और साठ। तो जब ये साठ मिनट हो जाएँगे तो ये सुई जो है वो नौ से दस पे चल जाएगी। ठीक है, तो एक घंटे में कितने मिनट हो गए फिर? साठ मिनट, मतलब सिक्सटी मिनट्स हो गए। इसी तरह से एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं, एक वीक में सेवन डेज होते हैं और एक महीने में थर्टी डेज होते हैं और वन ईयर में ट्वेल्व मंथ होते हैं। ठीक है, अब देखो clock also help us to know the time, कि जिस तरह से हमें सूर्य से, सूर्य से समय का मालूम पड़ता है, उसी तरह से क्लॉक जो है वो हमें क्या बताता है? समय बताता है। Clock has a face and two hands, तो क्लॉक का क्या है? फेस होते हैं और टू हैंड्स होते हैं। ठीक है, the small hand is hour hand and the long hand is minute hand. ठीक है, इसका मतलब क्या है कि जो छोटी सुई होती है, जो छोटा हैंड होता है, ये किसका होता है? आवर का। किसका? आवर का, मतलब घंटा। ठीक है, और ये जो बड़ी सुई है ये किसकी है? मिनट की। ठीक है, तो ये बड़ी सुई किसकी है आपकी? मिनट की। और छोटी वाली सुई कितनी होगी आपकी? आर की। तो स्मॉल हैंड आर हैंड और लॉन्ग हैंड जो है ये वाली, ये किसकी है? मिनट की। ठीक है, ये मिनट। बात समझ में आई? तो हमारी घड़ी में टू हैंड्स होते हैं, स्मॉल हैंड्स को आर हैंड बोलते हैं और लॉन्ग हैंड को हम क्या बोलते हैं? मिनट हैंड बोलते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट आता है हमारे पास में डायरेक्शन। ठीक है, ये हम कल पढ़ेंगे। ठीक है, okay students, have a nice day.